ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, रोचक जानकारी में आपका स्वागत है। दोस्तों, होली का त्यौहार, होली का त्यौहार रंग बिरंगी होली सभी को दोस्तों बहुत ही पसंद होता है। इस दिन दोस्तों सभी बुराइयों का नाश हो जाता है और लोगों के घर में खुशहाली आती है। दोस्तों, होली के दिन कुछ ऐसे उपाय किए जाते हैं जिससे घरों के वास्तु दोष दूर हो जाते हैं, धन की देवी lakshmi का आगमन हो जाता है और रुके हुए सभी कार्य होने लगते हैं। होली के दिन कौन सा ऐसा उपाय है जिसे करने से आपके घर में lakshmi माता की कृपा होने लगती है और घर के सभी वास्तु दोष दूर हो जाते हैं, सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में आने लगती है। दोस्तों, video शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ओम श्री गणेशाय लिखना मत भूलिएगा। दोस्तों, आपको क्या करना है, दोस्तों जब holika dahan होता है, दोस्तों पहले दिन छोटी होली मनाई जाती है और दूसरे दिन रंगों की होली खेली जाती है। तो holika dahan के बाद आपको जो होली की राख होती है उसको लेना है। आपको लाल रंग के पांच चौकोर कपड़े लेने हैं, छोटे-छोटे टुकड़े उसके काट लें और उसमें holika dahan की राख रखें। आपको इसके बाद उसे पीले धागे से बांधना है। प्रत्येक पोटली को आपको पीले धागे से बांधना है। पांच कपड़े लेने हैं, पांचों में थोड़ी-थोड़ी राख रखनी है और पांचों की पोटली आपको बना लेनी है। पोटली बनाने के बाद आप पोटली को एक तो अपने मुख्य द्वार पर बांध दें। पहली पोटली को आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर बांधनी है और बाकी बची चार पोटलियों को आपको घर के चारों कोनों में टांग देना है। ऐसा करने से दोस्तों आप देखेंगे कि आपके घर के सभी वास्तु दोष दोस्तों दूर हो जाते हैं और धन की देवी माँ lakshmi का आगमन आपके घर में शुरू हो जाता है। घर में कलेश हो, बीमारी हो, नेगेटिव एनर्जी हो, सभी दूर हो जाती हैं। holika dahan की जो राख होती है दोस्तों, उसमें बहुत सारे वास्तु दोष दूर करने की शक्ति होती है और घर में माँ lakshmi का वास होता है, बीमारियां दूर हो जाती हैं, नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में नहीं आती है। ये एक बहुत ही अचूक सा और सटीक सा उपाय है जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। उम्मीद करूँगी दोस्तों ये video आप लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहे। फ़ायदेमंद रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में जय श्री राधे, ओम गणेशाय नमः लिखना मत भूलेगा। ओम गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों।